नमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके ओफिशिल यूटूब चेनल गुरुजे स्पेशल क्लासिस में मैं हूँ निमाई साना आपके समक्ष उपस्थित हो साइन्स विशेवस्तू को लेकर इस्टेंट्स आज की क्लास में हम डिसकस करने वाले हैं और कुछ most important बलों के बारे में जिसमें से एक महतपूर्ण बल है आपका friction force तो सबसे पहले हम जानेंगे कि friction force अनि घर्शन बल हम किसे कहते हैं घर्शन बल होता क्या है और घर्शन बल के कितने प्रकार होते हैं कौन कौन से प्रकार होते हैं कहां पर घर्शन बल का मान सबसे अधिकतम होता है कौन से घर्शन बल में घर्शन बल का मान सबसे कम होता है कौन से घर्शन बल में घर्शन बल का मान सबसे अधिक होता है घर्शन बल से सम्मंदित कुछ important facts होते हैं जहां से maximum exams में questions बनते हैं, उन सभी points को हम cover करेंगे, घर्षन बल के क्या लाव है, benefits इसके क्या है, क्यूं घर्षन बल हमारे लिए बहुत जादा important है, किस वज़े से हमें घर्षन बल को लावधायक मानना चाहिए, इन सभी बातों को आज की class में हम जानेंगे, समझने के कोशिश करेंगे, और उन सभी points को cover करेंगे, जहां से आपके exams में सीधे सीधे प्रशन पूछे जाते हैं, तो चले शुरू करते हैं आज की class और जानते हैं, आज की class का जो पहला point is students वो है आपका घर्षन बल, जिसे हम English में कहते हैं friction force, तो friction force अगर घर्षन बल हम किसे कहते हैं, सबसे पहले आईए जानते हैं और समझते हैं कि घर्षन बल हम किसे कहते हैं, तो दो वस्तूं के संपर्क तल में लगने वाला विपरीद बल, घर्षन बल कहलाता है, देखे दो वस्तूं, अगर आप किसी इस direction में गती कर रहे हैं तो घर्षन बल का direction इस direction में होगा अगर आप उपर की और गती कर रहे हैं तो घर्षन बल का मान नीचे की और होगा तो इस तरीके से जब दो वस्तूओं के संपर्क तल में लगने वाला विपरीद बल, यानि कि जो उनका संपर्क स्थल है, उस तल पर जो भी विपरीद बल कारे करेंगे, उन्ही को ही हम घर्शन बल कहते हैं, उमीद करता हूँ कि इस पॉइंट से आप घर्शन बल को समझ पा और आपके पैर है, इनके बीच में एक संपर्क तल है, उस संपर्क तल में घर्शन बल का मान अपोजिट डिरेक्शन में होगा, अगर आप इस डिरेक्शन में गती कर रहे हैं, तो घर्शन बल जो है इसके अपोजिट डिरेक्शन में होगा, और घर्शन बल होगा तब ही आप आगे की और गतिक कर पाएंगे अगर यहां पर घर्षन बल नहीं होता है मान लेजी कि आप एक ऐसी सते पर चलते हैं जहां पर घर्षन बल बिलकुल भी ना हो शूने हो तो आप महाँ पर फिसल जाएंगे तो कहने का मतलब जब दो वस्तों के संपर्क तल में जो विपरित बल लगते हैं उसी को ही हम घर्षन बल कहते हैं उमीद करता हूं कि यह पॉइंट्स आपको एजिली क्लियर हो पाएंगे चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि दूसरे डेफिनिशन से भी घर्षन बल हम किसे कह सकते हैं दो वस्तों के बीच कारिय करने वाला ऐसा बल जो सदेव उनकी गती का विरोध करता है घर्षन बल कहलाता है देखिए दो वस्तों के बीच इसका मतलब भी वही है सिदा सिदा कि दो वस्तों के बीच कारिय करने वाला ऐसा बल यानिकि जब दो वस्तुएं होती है तो उनके बीच में एक बल कारिय करता है और वो बल सदेव उनकी गती का विरोध करते है यानिकि जिस डायरेक्शन में वो गती करेंगे उस डायरेक्शन की अपोजिट डायरेक्शन में वो बल लगेगा यानिकि वो बल जो है आपकी गती का विरोध करेगा और उसी विरोध आभास जो बल होता है यांनि कि जिस विरोध्धी बल को आप आभास करते हैं आप फील करते हैं उसी को ही हम घर्शन बल कहते हैं उमीद करता हूं कि घर्शन बल यन्해 friction force को आप easily clear कर पाएंगे यानि कि जब जब आप किसी भी direction में गती करते हैं तो आप जिस direction में गती करते हैं उसके विपरित दिशा में आपको एक बल महसूस होता है मतलब आभास होता है और उस बल को ही हम घर्शन बल कहते हैं लेकिन यह जो बल महसूस होता है इस्ट्वेंट्स य यह बल लगता है और उसी बल को हम कहते हैं घर्शन बल यानि कि friction force उमीद करता हूँ कि friction force को आप easily clear कर पाए होंगे चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि घर्शन बल के कितने प्रकार होते हैं तो सबसे पहले आपसे पूछा जा सकता है कि घर्शन बल कितने प्रकार क होते हैं यानि कि पाच टाइप्स कौन कौन से हैं तो नंबर फर्स्ट है आपका इस्थैतिक घर्शन बल नंबर सेकेंड आपका सीमांत घर्शन बल नंबर थर्ड है आपका गतिक घर्शन बल नंबर फोर्थ है आपका सरपील घर्शन बल और नंबर फाइब है आपका प्रकार के होते हैं और वो पांचों के प्रकार आपके सामने हैं जिसमें एक है आपका थैतिक घर्षन बल, दूसरा है सिमांत घर्षन, तीसरा है गतिक घर्षन बल, चौथा है सरपिल घर्षन बल, और पांचवा है लोटनी घर्षन बल, इन पांचों पॉइंट्स को आपको ध्यान रखना है, और घर्षन बल के पांच प्रकार है, इनको भी आपको ध्यान रखन एक्जैम्स में सीधा सीधा प्रशन पूछा जाएगा कि घर्शन बल कितने प्रकार के हैं तो अगर पूछा जाएगा तो आपको पांच प्रकार के साथ जाना है और अगर आपसे ये भी कोशन बनाया जा सकता है कि निमने लिखित में से घर्शन बल नहीं है तो नहीं है वाल जो पाँच प्रकार है उनको अच्छे से जानना होगा अगर आप जानते हैं तभी आप नहीं है वाले प्रशनों को सॉल्व कर सकते हैं उमीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पारें चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं इन सभी घर्षन बलों को डिटेल में तो किसे कहते हैं तो देखिए जब कोई वस्तू किसी अन्य वस्तू की सतय पर विराम अवस्था में हो तब वस्तू एवंग संपर्क सतों के मध्या लगने वाला बल को इस्थेतिक घर्षन बल कहते हैं देखिए जब कोई वस्तू किसी सतय पर विराम अवस्था में हो विराम वस्था में तो जब कोई भी वस्थू किसी अन्य वस्थू की या किसी अन्य वस्थू की सत्य पर विराम वस्था में हो तो वस्थू यानि कि जो वस्थू विराम वस्था में उस वस्थू और जो संपर्क सत्य है इनके मध्य एक बल कारिय करता है इनके इनके मद्धे लगने वाला जो बल है उसी को ही हम इस्तेथिक घरशन बल कहते हैं यहनि कहने का मतलब सीधा सीधा इस ट्रेंट्स यह है फॉर इग्जामपल के लिए व्यक्ति का खड़ा होना या बैठे रहना मान लिजे कि आप किसी भी पोजिशन पर खड़े हैं तो जब आप खड़े हैं तो आप विरा मवस्था में हैं तो जब आप विरा मवस्था में हैं तो मान लिजे कि यह आपके जो पैर हैं कुछ इस तरीके से हैं और आप खड़े हैं भूमी पर तो जब आप खड़े हैं भूमी पर और आप विराम अवस्था में है तो आपके पैर और जमीन के बीच में एक घर्शन बल कारिय कर रहा है जिसके कारण आप खड़े हो पा रहे हैं तो इसी घर्शन बल को ही हम कहते हैं स्थैतिक घर्शन बल इसी तरी के स्ट्रेंट जब आप बैठे रहते हैं, तो जब आप बैठे रहते हैं, तो भूमी के साथ, यह जिस भी प्लेस पर आप बैठते हैं, उस प्लेस के साथ और आपकी बॉड़ी एक विराम अवस्था के पोजिशन में होते हैं, तो आपकी बॉड़ी और उस सते के ब हैं तब भी घर्षन बल कारिय करता है लेकिन उस घर्षन बल को हम कहते हैं इस्थेतिक घर्षन बल के कारण ही हम खड़े या बैठे रह सकते हैं उम्मिद करता हूं कि aesthetic घर्शनबल को आप easily clear कर पाएंगी चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं next point आपका है strengths सीमान्त घर्षनबल हम केसे कहते हैं तो इसके अंतरवेकर जो पहला point है strengths वो ये है कि aesthetic घर्षनबल का अधिकतम मान को सीमांत घर्षन बल कहते हैं अभी आपने स्थेतिक घर्षन बल को समझा कि स्थेतिक घर्षन बल का मतलब होता है कि वस्तु विराम अवस्था में होता है और वस्तु जिस सते के साथ संपर्ख में होता है और जब वस्तु विराम अवस्था में होता है तो aesthetic घर्षन बल का जो अधिकतम मान है यानि कि जो maximum मान है उसी को ही हम सीमानत घर्षन बल कहते हैं यानि कि सीधा सीधा मतलब यह strengths for example के लिए athlete का भागने से पहले का position आपने देखा होगा कि जो athletes होते हैं जो runners होते हैं वो भागने से पहले एक position लेकर बैठते हैं मतलब जैसे ही आप 1,2,3 और go कहते हैं तो वो runner एनि athlete भागना start करता है तो जब आप भागने की पूरी position में हो और maximum condition में आप खड़े रहो मतलब रहो तो आप विराम में ही लेकिन आपका जो body gesture है वो रहता है भागने की position में तो athlete का भागने से पहले जो position होता है यानि की जिस position में वो भागना start करते हैं गो से पहले की जो अवस्था है उसी को ही हम कहते हैं सीमांत घरशन बल तो उमीद करता हूँ कि आप सीमांत घरशन बल को easily समझ पायोंगे इसका मतलब strength ये है कि जो aesthetic घरशन बल का जो अधिक्तम मान है यानि की जब आप maximum value पर पहुँचते हैं जब आप विराम अवस्था में होते हैं लेकिन विराम अवस्था में भी आप बिलकुल तयार होते हैं भागने के लिए या चलने के लिए तो उस position को यहांगे के यहाँ पर जो bracket में आपको बताएगा गती की अवस्था में आने से ठीक पहले की इस्थिति हैनी की aesthetic घरशन बल का देखता मान को ही हम सिमान घरशन बल कहते हैं कहने का मतलब जब आप गती की अवस्था में आना चाहते हैं तो उससे आने से ठीक पहले की जो इस्थिती है, पोजिशन है, उसी को ही हम सीमान्त घर्षन बल कहते हैं, उमीद करता हूँ कि आप सीमान्त घर्षन बल को भी easily समझ पायोंगे, चली आगे बढ़ते हैं और समझते हैं next point आप से क्या कहता है, तो next point आप से कहता है strength की गतिक घ घर्षन बल क्या होता है, चले इसको भी समझते हैं कि गतिक घर्षन बल हम किसे कहते हैं, तो जब वस्तु किसी अन्य सतह पर गती करती है, तब उनकी आपेक्षिक गती के विपरिद दिशा में लगने वाले बल को गतिक घर्षन बल कहते हैं, यानि कि जब वस्तु किसी अन अन्य सतह पर गती करती है तब उनकी आपेक्षिक गती के विपरित दिशा में लगने वाले बल को गती घर्षन बल कहते हैं नहीं कहने का मतलब इस ट्रेंट्स यह है कि जो मैंने आपको घर्षन बल समझा है घर्षन बल का मतलब क्या होता है कि जब आप किसी भी डिरेक्शन म मान लिजे कि आप इस direction में गती कर रहे हैं तो जब आप गती करते हैं इस direction में तो आपकी जो पैर होते हैं उनके और भूमी के मध्य एक बल कारिय करता है और वो बल जो है आपकी गती की दिशा के विपरीत होते हैं जिनको हम घर्शन बल कहते हैं और इसी घर्शन बल को ही हम घर्शन बल कहते हैं क्योंकि इसी गती घर्शन बल की वज़े से ही आप गती कर पाते हैं अगर आप विराम अवस्था में रहेंगे तो वो हो जाएगा आपका इस्थैतिक घर्शन बल और अगर आप विराम अवस्था से गती की अवस्था में आने से पहले की कंडिशन में र है कि athlete का भागने के दौरान या चलने के दौरान लगने वाले घर्षन बल यह जब athlete भागते हैं तो भागने के दौरान जो घर्षन बल लगता है चलने के दौरान जो घर्षन बल लगते हैं उनको हम गतिक घर्षन बल कहते हैं उमीद करता हूँ कि ये points भी आपको easily clear हो पाए होंगे चले आगे बढ़ते हैं और समझते हैं next घर्षनबल के वारे में नेक्स्ट घर्षनबल है आपको सरपिल घर्षनबल हम किसे कहते हैं आप शब्दों से ही समझ सकते हैं साप की जो गती है तो इसके अंतरगत बताया गया है कि जब एक वस्तु इस्थिर रहती है और दूसरी वस्तु उस पर खिसकती है तो उनके मद्य लगने वाले घरशन बल को सरपील घरशन बल कहते हैं यelpले जब एक वस्तु इस्त्र रहते हैं येक वस्तु मानलीजे इस्त्र है, stable position में है और दूसरी वस्तु खिसकती है ये और दूसरी वस्तु जो है, वो खिसकने के position पे होते हैं याँए कि आगे बढ़ने के position में होते हैं तो एक वस्तू तो आपके स्थिर है और दूसरी वस्तू आपकी क्या है खिसकती है तो इनके बीच में जो बल कारिय करता है उसको हम कहते हैं सरपिल घर्शन बल उसको हम कहते हैं example के लिए साप का भूमी पर चलना देखे आपने देखा होगा साप जब भूमी पर चलता है तो आपको पता है कि साप जो है वो खिसकती है आगे की और भूमी आपकी क्या है इस्थिर है तो साप आगे बढ़ने के लिए खुद को खिसकाती है और खुद को आगे की और खिसका ये जो भूमी ये आपकी इस्थिर पोजिशन में है और साब को खुद से ही आगे बढ़ना है तो इसका मतलब उनको इस कंडीशन में एक्स्टराफोर्स लगाना होता है तो जब एक्स्टराफोर्स जब घर्षण बल कमान जब आप सबसे अधिखतम लगाते हैं तो उसको हम कहते हैं सरपिल घर्शन बल क्योंकि सरपिल घर्शन बल में एक वस्तू स्थिर रहती है और दूसरी वस्तू पहली वस्तू पर खिसकती है आगे की और बल लगा कर तो इस बल को ही हम कहते हैं सरपिल घर्शन बल और साप के चलने के कारण ही इसका नाम सरपिल घर् जादा लगता है देखी हinfl pens बहुत जादा इंपोर्टन्ट थे आप से पूछ जा सकता है कि हμुफ ज़या कि मान सबसे अधिक्तम कि सबसे को घर दा एगर आप वह से यह कोशिन जा तो आपको बताना है सर्पिल घर्षन बल में घर्षन बल का मान सबसे maximum होता है उमीद करता हूँ कि आप सरपिल घर्षन बल को भी easily clear कर पायोंगे चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं next point और last point आपके घर्षन बल के इंतरगत है चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं next point आपका है लोटनिक घर्षन बल हम किसे कहते हैं तो देखें लोटनिक घर्षन बल हम कहते हैं जब एक वस्तु स्थिर रहती है और दूसरी वस्तु उस पर लुड़कती है तो उनके मध्या लगने वाले बल को लोटनिक घर्षन बल कहते हैं कि इसमें भी condition सेम है सरपिल घर्षन की तरह लेकिन थोड़े से changes है जब एक वस्तु स्थिर रहती हैं कि एक वस्तु तो आपकी स्थिर होंगी और दूसरी वस्तु उस पर लुड़केंगी तो इसका मतलब यह हुआ कि जब एक वस्तु आपकी स्थिर रहती है और उस पर दूसरी वस्तु लुड़कती है तो उस condition में उनके मध्य एक बल कारिय करता है और उस बल को हम कहते हैं लोटनी घर्षन बल तो उमीद करता हूँ कि सरपिल घर्षन बल में क्या होता है कि दूसरी वस्तु पहली वस्तु पर खिसकती है यहां पर जो ditूसरी वस्तु पहली वस्तु पर लुड़कती है यानि कि बहुत जल्दी मुव्मेंट कर लेती है जिसको हम लोड़कना कहते हैं तो जब वस्तु दूसरी वस्तु लुड़केगे किसी पहली वस्तु पर जो वस्तु इस्तिर है तो उस condition में उनके मध्ध भी एक बल लगेगा उस बल को हम कहेंगे लोटनी खरशन बल For example के लिए रोटी बेलने के दोरान बेलन का लोड़कना देखे रोटी बेलने के दोरान जब आपके बेलन लोड़कते हैं तो उस conditions को हम कहते हैं लोटनी खरशन बल दूसरा point होता है सिलेंडर का लोड़कना यहीं कि लोड़कने का मतलब होता है कि जब आप सिलेंडर को लोड़का कर लेकर आते हैं यहीं कि उसको धका मारते हैं और वो मूव होता है और गोल गोल घुम कर वो आगे आता है तो उसको हम लोड़कना कहते हैं कहने का मतलब यह है कि जब आप रोटी बेलते हैं तो बेलन जो लुड़कता है तो उसको हम बोलते हैं लोटनी घरशनबल इसी तरीके से जब आप सिलेंडर को लाते हैं तो उसको भी लुड़का कर लाते हैं अगर आप अकेले लाते हैं सिलेंडर को तो mostly आप उसे लुड़क कällt उसको हम कहते हैं लोटनीग खर्षन बल या जब आप सिलंडर को लुडकाते हैं तो शिलंडर और भूमी के मध्य जो आपका बल लगता है उसको हम कहते हैं लोटनी crazy खर्षन बल उमेद करता हूं कि लोटनी घरशन बल को भी आप easily clear कर पायोंगी चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next point आप से क्या कहता है तो next point आप से कहता है इसमें घरशन बल बहुत कम लगता है इसलिए वस्तु लुड़कता है देखिए घरशन बल जो है इसमें बहुत कम लगता है अगर आप से पूछा जाए कि घरशन बल का मान सबसे कम कब यूज होता है अगर घरशन बल आपका सबसे कम कहां पर यूज होता है तो जब आप लोटनी घरशन बल करते हैं तो उस दौरान घरशन बल का मान सबसे कम होता है और जब आप सरपिल घर्षन करते हैं तो उस दोरान घर्षन बल का मान सबसे अधिक्तम होता है उमीद करता हूँ कि यहां तक जितने भी points हमने घर्षन बल के इंतरगत पड़े हैं जो भी 5 प्रकार है उन सभी 5 के 5 प्रकार को आप easily clear कर पाए होंगे लेकिन फिर भी अगर कोई doubts आपके मन में बनता है तो आप मुझे comment section में जाकर comment कर सकते हैं मैं कोशिश करूँगा कि आपके doubts को clear करूँ चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं समझते हैं कि घर्षन बल से सम्मनित facts यहां से सीधे सीधे आपके exams में प्रशन बनते हैं तो उन points को हम cover करेंगे ताकि घर्षन बल से related जो भी प्रशन आपके exams में बनेंगे उन प्रशनों के right option तक आप easily पहुँच पाएं तो इसके इंतरगत पहला point आपका बनता है students की घर्षन बल वस्तूं की सतह पर निर्भर करता है ना की शेतरफल पर यहां से आपके exams में questions बनते हैं कि निमलिकित में से घर्षन बल निर्भर करता है option A है आपका सतह option B है शेतरफल option C है दोनो और option D है इन में से कोई नहीं इस तरीके से आपके exams में one day competitive exams में questions बनते हैं अगर आप से इस तरीके से प्रशन पूछे जाए कि घर्षन बल किस पर निर्भर करता है तो आप बताएंगे कि घर्षन बल जो है वो सतह पर निर्भर कर है घर्षन बल सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करता है आपकी सतह पर उमीद करता हूं कि इस points को आप easily clear कर पाएंगे चले आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next point आप से क्या कहता है तो next point आप से कहता है कि ठोस से ठोस में घर्षन बल का मान कितना होता है सबसे अधिक सबसे कम या दोनो या इन में से कोई नहीं तो ठोस से ठोस में घर्षन बल का मान सरवाधिक होता है इस points को भी आपको च्छे से ध्यान रखना है चले आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next point आप से क्या कहता है तो next point आपसे कहता है student कि gas से ठोस में घर्शन बल निउन्तम होता है यहाँ पर student थोड़ा सा typing error है यहाँ ठोस नहीं होगा यह भी आपका gas होगा तो यहाँ पर आपको धियान रखना है कि gas से gas में घर्शन बल निउन्तम होता है या सबसे कम होता अगर आपसे पूचा जाए कि घर्शन बल सबसे ज्यादा किसमे है तो सबसे ज्यादा है ठोस में उसके बाद है आपके द्रव में और उसके बाद है आपके gas में तो आपको ध्यान रखना है कि ठोस से ठोस में घर्शन बलकामान सबसे अधिक होता है और गैस से गैस में घर्शन बलकामान सबसे कम होता है तो इसका मतलब गैस से गैस में घर्शन बलकामान नियूनतम होता है इस पॉइंट्स को भी आपको ध्यान रखना है चले आगे बचते हैं next point आपसे क्या कहता है तो next point आपसे कहता है strength की घरशन बलको कम करने के लिए मशीनों में mobile oil, grease, इसनेहक, graphite आदी का प्रयोग किया जाता है यानि कहने का मतलब आपने देखा होगा strength कि जब हम मशीनों में या किसी वाहन में mobile इसनेहक का उप्योग करते हैं तो इन सभी चीजों का उप्योग हम इसलिए करते हैं ताकि घरशन बल जो है वो कम से कम हो सके क्योंकि घरशन बल कम होगा तभी आपके जो गाड़ी के पईये हैं वो सही से मूव कर पाएंगे और उसके अंदर के सिस्टम में नुकसान कम से कम होगा इसलिए आप जो है हर दो महिने तीन महिने या 1000 किलोमेटर पर अपने गाड़ी को सर्विस कराते हैं तो जब आप गाड़ी को सर्विस कराते हैं तो उसके अंतर गत उसके अंदर mobile डाला जाता है उसमें ग्रिसिंग किजाती है ताकि आपके जो Nap Day आपका तषका जो मशीन है वो बहतर ढ़ंक से चल सकें और उसमें घर्शणबल कम से कम यूज़ हो सकें जितना Z यादा कम घर्शन बल कम होने के कारण हम केले के छिलके पर बारिश के मौसम में फिसल कर गिर जाते हैं। घर्शन बल कम हो गया फिर शुन्य हो गया इसी वज़े से हम गिर गए तो सीधा सीधा संपर्क आपका किस के साथ है घर्शन बल के साथ है। आप से पूछा जाए कि आप जो ये घर्शन बल पड़ रहे हैं इसके पीछे के क्या बेनिफिट्स है या फ्रिक्शन फोर्स का क्या फाइदा है आपके लाइफ में तो आप बता सकते हैं कि घर्शन बल के कारण हम खड़े रहते हैं दोड़ते हैं और चल पाते हैं आज कि आ तो हम खड़े रह पाते ना ही हम दोड़ पाते और ना ही हम चल पाते हम सिर्फ और सिर्फ एक फुटबॉल के आकार के होते हैंनि कि एक गोल जिसमें कोई हड़ी नहीं होता और सिर्फ और सिर्फ हम क्या करते लुड़कते अपनी इच्छा नुसार हम कुछ भी नहीं कर सकत तो कहने का मतलब आप समझ सकते हैं कि जो घर्षन बल है ने फ्रिक्शन फोर्स है इसका कितना ज्यादा बेनिफिट हमारी लाइफ पर है तो सीधा सीधा आपको ध्यान रखना है कि घर्षन बल की ये लाब है जिसके कारण आज की डेट में हम वरतमान में खड़े रहते हैं द कुछ फैक्ट जो सीधे सीधे आपके एक्जैम्स में बनते हैं कि घर्षन बल जो है वो वस्तो की सतह पर निर्बर करता है ठोस से ठोस में घर्षन बल कमान सबसे अधिक्टम होता है गैस से गैस में घर्षन बल कमान सबसे नियुनतम होता है घर्षन बल को कम करने के लिए ह ही हम गिर पड़ते हैं या केले के छिलके पर बारिश के मौसम में पैर रखने पर घर्षन बल कम होने के कारण हम गिर जाते हैं या घर्षन बल से समयनित क्या benefit है तो जो हम घर्षन बल पड़ते हैं या अभी घर्षन बल्ड एनि फ्रिक्षन फोर्स से सम्मंदित उन सभी पॉइंट्स को आप एजिली क्लियर कर पाई होंगे लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स आपके मन में बनता है तो आप मुझे कॉमेंट सेक्षन में जाकर कॉमेंट कर सकते हैं कोशिश करूँगा कि आपके डा ना हो तो आपको टाइम टाइम नूट्विकेशन मिलते रहें धन्यवाद जेहिंट